दोस्तों, आधार कार्ड मोबाइल नंबर से डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड की इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसका लिंक आप सभी को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों, आप जैसे ही थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे आपको एक लॉगिन का बटन मिल जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो एक नया सा पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है और कैप्चा डालना है। तो जल्दी से मैं यहाँ पे अपना आधार नंबर और कैप्चा डाल लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आप सभी को बताता हूँ। अब दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने अपना आधार नंबर और कैप्चा डाल दिया है जो सामने दिख रहा है। इसके बाद यहाँ पे जो सेंड ओटीपी का बटन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आ जाएगा। तो दोस्तों, हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं क्योंकि आधार कार्ड का जो सर्वर है वो थोड़ा सा स्लो चलता है और ओटीपी आने में टाइम लग जाता है। तो आपको एक से दो मिनट वेट कर लेना है, हम भी वेट कर लेते हैं और जैसे ही ओटीपी आ जाता है उसके बाद आगे का प्रोसेस आप सभी को बताते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ओटीपी डाल दिया है। ओटीपी डालने के बाद जो लॉगिन का बटन है इस पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करोगे तो ये आप देख सकते हो आपके सामने आपका जो आधार है वो लॉगिन हो चुका है। अब लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारी सर्विसेज मिल जाती हैं, जैसे कि document update, download Aadhaar, order PVC. आप यहाँ से पीवीसी और कार्ड ऑर्डर कर सकते हो। इसके बाद आप यहाँ से अपने आधार कार्ड में एड्रेस भी अपडेट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप साइड में देख सकते हो आपका फोटो दिख जाता है, इस पर आप क्लिक करके आप दोनों तरफ का अपना आधार कार्ड भी देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे इसके बाद आपको क्या करना है, अगर आपको अपना आधार कार्ड डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पे डाउनलोड आधार का बटन मिल जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे नीचे की तरफ देख सकते हो आपको प्रीव्यू मिल जाता है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है डाउनलोड का। आपको सिंपली क्या करना है, इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे ही डाउनलोड करोगे तो आपका आधार कार्ड सक्सेसफुल डाउनलोड हो जाएगा और आपके सामने ऐसे एक पीडीएफ आ जाएगा। आपको इस पीडीएफ पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस पीडीएफ पे क्लिक करोगे तो आपसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा। तो मैं आप सभी को बता देता हूं दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि हमारे आधार कार्ड का पासवर्ड क्या है। तो आपके आधार कार्ड का पासवर्ड होता है आपके नाम के आगे का फोर लेटर कैपिटल में और आपके डेट ऑफ बर्थ का लास्ट का फोर लेटर। जैसे कि मान लीजिए आपका नाम है रमेश, तो आपके नाम का R A M E capital letter में और आपका डेट ऑफ बर्थ है मान लीजिए 2000, तो आपको यहाँ पे अपने लास्ट का जो डेट ऑफ बर्थ है 2000 वो लिख देना है एक साथ, ठीक है। मैं यहाँ पे डिस्प्ले पे आपको एक एग्जांपल के लिए शो कर दूंगा, ऐसे ही आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड लिख देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे पासवर्ड लिख दोगे तो पासवर्ड लिखने के बाद आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप ओके वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो सक्सेसफुली आपका आधार कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। अब इस आधार कार्ड को आप अपने फ़ोन में भी सेव कर सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और अगर आप चाहो तो इसे ऑनलाइन कहीं भी यूज भी कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपको इसको प्रिंट आउट निकलवाना है तो आप किसी भी साइबर कैफे पे जाके इसका प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हो। और दोस्तों अगर आप अपना कार्ड वाला ऑर्डर करना चाहते हो आधार कार्ड, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी को ये भी बताऊंगा कि कैसे आप अपना कार्ड वाला आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, जो कि ओरिजिनल कार्ड में आपके घर पे आ जाता है दो से तीन दिन के अंदर।
तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में।